नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study with aim में। तो देखिए, आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आया हूँ। उत्तराखंड में देखिए आपका 2350 से ज़्यादा पदों पे आपके यहाँ पे वैकेंसीज निकलने वाली है। तो देखिए, ये जो वैकेंसी है किन किन विभाग में रहेगी, कौन कौन से इसमें पद रहने वाले हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में मैं आपको आज की इस वीडियो पर डिटेल से बताऊंगा। तो आप सभी लोग हमारे इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक जरूर देख लीजिएगा। साथ ही साथ एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा आपसे सभी लोगों से कि जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, वे लोग इसको जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि भर्ती से रिगार्डिंग हो या फिर आपका यूके ट्रिपल से यूके पीएससी की कोई भी न्यूज़ की रिगार्डिंग हो, सबसे पहले जानकारी हमारे यूट्यूब चैनल के द्वारा दे दी जाती है। फिलहाल बात करते हैं हम आज की इस वीडियो के बारे में। देखिए, आप लोग देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर बेसिक शिक्षकों के 2350 पदों पर होगी भर्ती। देखिए, बेसिक शिक्षक के यहाँ पे वैकेंसीज निकलने वाली है। साथ ही साथ इनमें और भी पद हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। देखिए, शिक्षा विभाग में बेसिक शिक्षकों एक और बड़ी भर्ती का रास्ता जल्द खुलने जा रहा है। शिक्षा विभाग ने बेसिक स्तर पर 2350 पद चिन्हित करते हुए सरकार को प्रस्ताव भेज दिया है। देखिए, अब देखिए, इनमें से जो गढ़वाल मंडल है उसमें देहरादून को छोड़कर बाकी छह जिलों में आपका एक हज़ार दो सौ छियासठ पद और कुमाऊं मंडल में आपके एक हज़ार पिचासी पद हैं। सूत्रों के अनुसार वर्तमान में 2600 पदों पर भर्ती जारी जारी भर्ती में सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के तत्काल बाद इन पदों पर भर्ती शुरू की जा सकती है। यानी कि सुप्रीम कोर्ट में थोड़ा सा ये जो मामला है वो पेंडिंग पड़ा हुआ है, उसके बाद जैसे उसका फैसला आता है उसका तुरंत यहाँ की जो भर्ती है बेसिक शिक्षकों की वो स्टार्ट कर दी जाएगी। साथ ही साथ देखिए, मालूम हो कि शिक्षा जो मंत्री हैं आपके डॉक्टर धन सिंह रावत ने शिक्षा विभाग में रिक्त पदों पर नियुक्तियां शुरू करने के निर्देश दिए हैं। इसी क्रम में शासन ने बेसिक शिक्षा निदेशालय से पदों का ब्यौरा भी मांगा था। बेसिक शिक्षा निर्देशक जो वंदना गर्ब्याल ने रिक्त पदों का ब्यौरा भेजते हुए सरकार ने रिक्त पदों को भरने के लिए प्रस्ताव पर विचार कर निर्णय लेने का अनुरोध किया है। इस पत्र में उन्होंने वर्तमान में जारी कोर्ट का कोर्ट केस का हवाला भी दिया है। कुल मिलाकर अभी ये जो कोर्ट में थोड़ा सा जो ये मामला पेंडिंग है उसके जैसे इसका फैसला आ जाएगा उसके बाद ये वैकेंसी आ जाएगी। देखिए, कुल मिला के जो शिक्षा विभाग में पंद्रह हज़ार भर्तियां होने जा रही हैं। देखिए, शिक्षा विभाग में आगामी चार साल में पंद्रह हज़ार पदों पर भर्तियां करने का लक्ष्य रखा है। इसमें देखिए आपके कौन कौन से पद है, एलटी के, प्रवक्ता के, गेस्ट टीचर के साथ साथ मिनिस्ट्रियल जो कर्मचारी होते हैं उनके पद शामिल हैं। छह मई को सचिवालय में शिक्षा विभाग की समीक्षा के दौरान अधिकारियों ने सीएम पुष्कर सिंह धामी के सामने अपने चार साल का प्लान रखा है। इसके तहत इनके अनुसार दो हज़ार छब्बीस सत्ताईस तक बेसिक स्तर पर आठ हज़ार दो सौ तैंतालीस और माध्यमिक स्तर पर छह हज़ार आठ सौ बयासी नई भर्तियां की जाएंगी। कुल मिला के देखिए काफ़ी अच्छी न्यूज़ है। पंद्रह हज़ार ये चार साल का इनका लक्ष्य रखा है कि चार चार साल में हम शिक्षा विभाग के अंतर्गत चाहे टीचिंग हो या नॉन टीचिंग उसमें हम लगभग पंद्रह हज़ार भर्तियाँ करेंगे, ये इनका स्टेटमेंट आया है। साथ ही साथ जो डीजी का एक बार यहाँ पे बयान देख लेते हैं, इनका जो एक स्टेटमेंट आया है, डीजी शिक्षा बंसीधर तिवारी ने कहा है कि वर्तमान में जारी 2600 पदों पर भर्ती के करीब 1800 पदों पर चयन हो चुका है। इस बीच N I O S D El Ed और बी एड प्रशिक्षित प्रशिक्षितों को सुप्रीम कोर्ट में जारी केस के कारण बाकी भर्तियों को रोकना पड़ा है। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट का आदेश आने के बाद ही भर्तियों को दोबारा शुरू करने का निर्णय किया गया है। इस विषय में जल्द ही सुनवाई के लिए सरकार भी अपील एजेंसी अपील लगाने जा रही है। ठीक है, उसके साथ देखिए विभागों में रिक्त पदों का चरणबद्ध तरीके से भरा जाएगा। कुल मिलाकर आप यहाँ पर देख सकते हैं ये अलग अलग जिलों में कितने पद रिक्त हैं इनका ब्यौरा दिया गया है, इसको आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन और आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोगों को हमारी आज की वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो जरूर लाइक कर दीजिएगा। साथ ही साथ जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग उसको जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।